Audio Jungle.
दोस्तों नमस्कार। गले में पहनी हुई गोल्ड की चैन आपको क्या रिजल्ट्स देती है और आपको आपके जीवन में गोल्ड की चैन जो है वो कब धारण करनी चाहिए। Astro Guide Malik में आप सभी का स्वागत। दोस्तों गोल्ड की जब हम बात करते हैं तो हमारे जीवन में, हमारी कुंडली में बृहस्पति देव जो हैं वो एक्टिवेट होते हैं। बृहस्पति देव, देवों के देव जो हैं वो पूर्णतः कारक हैं हमारे गोल्ड के। आपके घर में गोल्ड, पैसों की बरकत, बड़ों का आशीर्वाद, जब ये तीनों चीजें कहीं ना कहीं सम्मिलित होती हैं तो एक परिवार में समृद्धि का जो असर है वो बना रहता है। बड़ों का घर में होना आपके कहीं ना कहीं घर में सुख शांति को बना के रखता है और बरकत को भी देता है। लेकिन जब हम कुंडली की बात करते हैं तो सोने की चैन किन लोगों को धारण जो है वो करनी चाहिए, जिसके बाद आपकी जन्म कुंडली में भी वो ग्रह एक्टिवेट होता है और दशा महादशा गोचर में आपको अच्छे रिजल्ट जो है वो देता है। कई बार लोग स्टोन्स जो हैं वो रिकमेंड करते हैं, चाहे वो शनि का हो चाहे वो बृहस्पति का हो, लेकिन गोल्ड की चैन का महत्व अपना होता है। दोस्तों आपके जीवन में गोल्ड की चैन को पहनना कब वो ग्रह को एक्टिवेट करता है, पूरी बात कर रहे हैं। दोस्तों जन्म कुंडली का पहला भाव जो होता है ये बेसिकली आपका शरीर है। जब आप गले में कोई भी चीज अपने धारण करते हैं तो वो कुंडली का पहला भाव आपका एक्टिवेट करता है। अब बात हम गोल्ड की कर रहे हैं तो गोल्ड की चैन गले में पहनना मतलब ये होता है कि बृहस्पति के फल आपको पहले हाउस के जो है वो मिलने शुरू हो जाते हैं। बृहस्पति और सूर्य का जो समावेश जो बनता है, क्योंकि पहला घर जो होता है ये सूर्य का उच्च का घर है और बब्बर शेर योग जो है वो बन जाता है। कहीं ना कहीं इंसान के अंदर कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बना रहता है और कहीं ना कहीं भाग्य का साथ उसे मिलना शुरू हो जाता है। तो जिन लोगों के भी बृहस्पति देव लगन में बैठे हुए हैं उन लोगों को सोना धारण करना उनके भाग्य की वृद्धि, संतान की वृद्धि और गृहस्थी को अच्छा रखने में कहीं ना कहीं सम्मिलित फल मिलते हैं। तो बृहस्पति लगन वाले को गोल्ड जो है वो पहन लेना चाहिए। इसी तरह दोस्तों जब जन्म कुंडली के नाइन्थ हाउस में बृहस्पति देव बैठते हैं तो नाइन्थ हाउस में बैठे हुए बृहस्पति, अगर आपको दशा भी बृहस्पति की लगी हुई है तो आप यहाँ पे गोल्ड जो है वो पहन सकते हैं, आपको अच्छे फल मिलेंगे, बड़ों का आशीर्वाद आपके ऊपर जो है वो बना रहेगा।
जन्म कुंडली के कहीं ना कहीं अष्टम भाव में अगर बृहस्पति देव बैठे हैं तो यहाँ पे भी आप गोल्ड जो है वो धारण कर सकते हैं। जन्म कुंडली के बारहवें भाव में अगर बृहस्पति देव बैठे हैं तो यहाँ पे भी आपको गोल्ड की जो चैन है, गोल्ड जो है वो आप धारण कर सकते हैं। दोस्तों जब कभी कुंडली में केतु की स्थिति, खाना नंबर नौ, खाना नंबर बारह, जब ये दोनों भावों में केतु देव बैठे हों तो यहाँ पे केतु देव जो होते हैं ये उच्च के बोले गए हैं। और जब कुंडली में केतु उच्च के होते हैं दोस्तों तो यकीन मानिए आपकी फॉरेन ट्रेवल्स, फॉरेन यात्राएं, आपके घर में पुत्र संतान की पैदाइश और आपका नाम, शान, शोहरत, ब्रांड सब कुछ आपको मिलता है। तो नाइन्थ हाउस का केतु हो, द्वादश भाव का केतु हो, तो यहाँ पे बृहस्पति की मदद से आप केतु को अच्छा कर सकते हैं। तो गोल्ड जो है वो आप यहाँ पे पहन सकते हैं। दोस्तों जन्म कुंडली के अंदर जब कुंडली के छठे भाव में मंगलदेव बैठते हैं, जो कि ध्यान से सुनिएगा, छठे भाव में जब मंगलदेव बैठते हैं तो यहाँ पे ये बोला गया है कि आप अपनी संतान को अपने हाथों से सोने की चैन जो है वो ना डलवाएं। तो मंगल छठे भाव में हो तो आपको यहाँ पे अपनी संतान को सोना जो है वो धारण नहीं करवाना चाहिए। आप अपनी कुंडली जरूर किसी को दिखाइएगा और आप भी अगर जानते हैं ग्रहों की विवेचनाएं तो जरूर चेक करिएगा। छठे भाव का मंगल हो और आपके घर में पुत्र संतान पैदा हो तो उसको आपने सोना जो है वो धारण नहीं करवाना है। दोस्तों जन्म कुंडली के अंदर पंचम का बृहस्पति बैठा हो तब भी आप सोना जो है वो धारण कर सकते हैं। चौथे भाव का बृहस्पति बैठा हो तब भी आप सोना जो है वो धारण कर सकते हैं। दोस्तों यकीन मानिए जब कुंडली में बृहस्पति देव अच्छे होते हैं तो केतु के फल भी अच्छे मिलते हैं, क्योंकि बृहस्पति के चेले हैं केतु देव। और जितनी भी हमारे जीवन में समस्याएं होती हैं, चाहे वो हेल्थ की हों, चाहे वो अचानक दुर्घटनाएं हों, दो ही कंडीशन कंडीशंस में इंसान जो है कहीं ना कहीं कंफ्यूज होता है। एक तो अचानक चोट लगती है जो राहु की होती है, दूसरा इनकम ठीक है लेकिन ब्याजों के ऊपर पैसा जो है वो वेस्ट हो रहा है, तो वो केतु का होता है, छठे भाव से संबंधित है। तो दोस्तों छठा और द्वादश ये दो भावों को अच्छा करने के लिए अगर आप बृहस्पति को अच्छा कर लेते हैं तो आपके काफी हद तक समस्याएं जो है वो कंप्लीट होती हैं। कई बार केसर का तिलक जो है वो लगाने के लिए बोला जाता है, लेकिन गोल्ड का महत्व अपना होता है, गोल्ड को धारण करने की विधि अपनी होती है। और गोल्ड जब आप धारण करते हो अपने गले के अंदर तो बृहस्पति को अच्छा करता है। और बृहस्पति के पास कुंडली के पांच भाव जो है वो ऑपरेट करने की क्षमता होती है। कुंडली का दूसरा भाव, कुंडली का पंचम भाव, कुंडली का नाइन्थ हाउस और ग्यारहवां और बारहवां भाव। जब ये पांच भाव बृहस्पति ऑपरेट करते हैं तो बृहस्पति को एक्टिवेट करने के लिए अगर आप गोल्ड पहनते हैं, गोल्ड की चैन पहनते हैं, तो आपको लाभ जो है वो मिलने शुरू हो जाते हैं।
दोस्तों, अगली वीडियो हम कहीं ना कहीं गले में पहनी हुई मालाओं के बारे में जरूर बनाएंगे कि अक्सर लोग गले में अपने माला जो है वो धारण करते हैं, किसी भी स्वरूप में वो धारण करें, चाहे वो तुलसी की माला हो, चाहे वो मनकों की कोई भी माला हो दोस्तों, तो उसका हमारे जीवन में क्या फल और फलित मिलता है, पूरी विवेचनाएं हम उस वीडियो में करेंगे। लेकिन आज की वीडियो में बेसिकली हम गोल्ड की इम्पोर्टेंस के बारे में मैंने आपसे जिक्र किया, कुंडली में बृहस्पति को अच्छा करने के बारे में मैंने आपको जिक्र किया। तो अगर आप गोल्ड की चैन के क्षमता आपके पास नहीं है धारण करने की, आपके ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह से बैठी भी हुई है, तो आप गले में सफ़ेद सूती धागा जो होता है उसे आप हल्दी से पीला करके अगर आप अपने गले में धारण करते हैं या पीला सूती धागा अपने गले में धारण करते हैं तो इससे भी आपको नेक और उत्तम फल जो है वो मिलने शुरू हो जाते हैं। बेशक क्षमताएं आपकी गोल्ड धारण करने की ना हो। हमने अपने ग्रहों को कहीं ना कहीं एक्टिवेट करना है। जब ग्रह कुंडली में एक्टिवेट होते हैं तो अपने फल भी वो निश्चित रूप से आपको देते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आपका बेसिक कोई भी क्वेश्चन हो, किसी भी क्वेरीज के बारे में क्वेश्चन हो, तो आप कमेंट बॉक्स में जो है वो पूछ सकते हैं। बेसिकली आप कुंडली में हमें ये भी जो है सजेशन जरूर दीजिएगा कि हम नेक्स्ट वीडियो जो है वो किस टॉपिक के ऊपर अपलोड करें, क्योंकि अगर आप चैनल को सपोर्ट करेंगे तो हम आपके लिए जो अच्छे कंटेंट हैं वो बनाते रहेंगे। और लाल किताब के अनुसार हमारी हर भाव की, हर ग्रह की क्या विवेचनाएं हैं कुंडली के ऊपर, उसकी पूरी सीरीज जो है वो हमारे प्लेलिस्ट के अंदर हमने अपलोड कर रखी है, आप कृपया उसे भी जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। दीजिए इजाज़त, शुभ रात्रि।